चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या कहा जा रहा है, समुद्र तल से पचहत्तर मीटर ऊंची लाइट हाउस के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाज़ों के अवनमन कोण तीस डिग्री और पैंतालीस डिग्री हैं। यदि लाइट हाउस के एक ही ओर एक जहाज दूसरे जहाज के ठीक पीछे हो तो जहाज़ों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। आप लोग समझिए, हम लोग समुद्र तल से देख रहे हैं, एक लाइट हाउस है, लाइट हाउस कुछ इस तरीके से है और ये जो लाइट हाउस है इसकी जो ऊंचाई है हमें कितना दिया है, पचहत्तर मीटर दिया है। कह रहा है कि ये जो लाइट हाउस है इसके शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाज़ों के अवनमन कोण तीस डिग्री और पैंतालीस डिग्री हैं। यदि लाइट हाउस के एक ही ओर, अब ये जो लाइट हाउस है इसके एक ही ओर यानी कि दोनों जहाज़ एक ही तरफ हैं, एक ही ओर एक जहाज़ दूसरे जहाज़ के ठीक पीछे है, तो समझिए हमारा एक जहाज़ यहाँ पे है और दूसरा जहाज़ यहाँ पे है। और जब हम लोग इसके शिखर से देखते हैं तो जो हमारा अवनमन कोण है, समझिए ये हमारी क्या हो गई, ग्राउंड हो गया, ये हमारा समुद्र का तल हो गया, हमारा ग्राउंड हो गया, और ये हमारा ग्राउंड है, इसके क्षैतिज हम लोग एक रेखा और ड्रा कर लेते हैं, ठीक है, इसके समांतर हम लोग एक रेखा और ड्रा कर लेते हैं। अब देखिए हम लोग यहाँ से देखते हैं तो जो हमारा अवनमन कोण है वो कितना है, थर्टी डिग्री है। जहाज को हमने देखा यहाँ से तो यहाँ का ये जो अवनमन कोण बना, जब हम लोग ऊपर से कोई वस्तु नीचे की तरफ देखते हैं तो क्षैतिज रेखा तथा दृष्टि रेखा के बीच में जो कोण बनता है वो हमारा क्या होता है, अवनमन कोण। अब हमने यहाँ से देखा, ऊपर से देख रहे हैं तो एंगल यहाँ पे बनेगा, ये हमारा कितना है, थर्टी डिग्री। नेक्स्ट देखिए, जब लोग दूसरे जहाज को देखते हैं, दूसरा जहाज हमारा यहाँ पे है, ऐसे हम लोग ऊपर से देख रहे हैं, नीचे की तरफ देख रहे हैं ऐसे, तो देखिए हमारा जो एंगल बन रहा है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो हमारा एंगल बन रहा है ये कितना है, ये फोर्टी फाइव डिग्री है, यानी कि अवनमन कोण फोर्टी फाइव डिग्री है। अब देखिए ए थर्टी डिग्री है, ए भी कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री। एकांतर कोण प्रमेय, या फिर आप लोग कह सकते हो जो हमारा अवनमन कोण होता है वो बराबर होता है उन्नयन कोण के। इसी तरीके से यहाँ पर ए बराबर हो जाएगा किसके, इसके। इतना बात आप लोग समझ गए होंगे। चलिए ए हमारा पचहत्तर मीटर है, हमें दिया है। अब हम लोग इसको नाम दे देते हैं, हमारा ए हो गया, ए बी हो गया, इसको हमने नाम सी दिया है। यहाँ पे जो हमारा जहाज है वो समझिए सी है और यहाँ पे क्या है, डी है।
नेक्स्ट हमसे कहा जा रहा है जहाज़ों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। एक जहाज़ ए है, दूसरा ए है, तो हमें इन जहाज़ों के बीच की दूरी को बताना है। तो ये जो जहाज़ों के बीच की दूरी है इसको हम लोग मान लेते हैं कितना, एक्स मीटर है। चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। माना जहाज़ों के बीच की दूरी, जहाज़ों के बीच की दूरी is equal to X metre, हमने एक्स मीटर मान लिया। हमें दिया क्या है देखिए, ए बी यानी कि जो लाइट हाउस है उसकी ऊंचाई 75 मीटर दी गई है। लिखिए दिया है लाइट हाउस की ऊंचाई, लाइट हाउस की ऊंचाई क्या है, ए बी है, कितना है, 75 मीटर। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे देखिए ये जो हमारा लाइट हाउस है, लाइट हाउस है, लाइट हाउस से ये जो हमारा पहला जहाज है इसके बीच की जो दूरी है उसको हम मान लेते हैं कितना है, वाई मीटर है। तो लिखिए ये जो बी सी है कितना है, वाई मीटर, इसको हमने माना है। चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो हम लोग किस में देखेंगे, समकोण त्रिभुज ए बी सी में। लिखिए समकोण त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में क्या है, ए बी सी में क्या है देखिए, थीटा है, थीटा के सामने की भुजा क्या हो जाएगी, लंब, और ए क्या है, आधार। लंब और आधार का रेशियो क्या हो जाएगा, टेन थीटा। थीटा कितना है, 45 डिग्री, तो यहाँ से टेन 45 डिग्री हो जाएगा। लंब, लंब क्या है, ए बी, आधार क्या है, बी सी। वैल्यूज रख दीजिए, टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, 1 होता है। ए बी कितना है, ए बी 75 है, और यहाँ से देखिए बी सी कितना है, बी सी, बी सी हमारा वाई है, यहाँ पे हमने वाई रख दिया। तो यहाँ से देखिए वाई इज इक्वल टू हमारा क्या आ गया, वाई इज इक्वल टू हमारा 75 मीटर आ गया। यानी कि ये जो लाइट हाउस है, लाइट हाउस से जो पहला जहाज है वो कितनी दूर है, वाई मीटर की दूरी पर है। अब देखिए इतना हमारा वाई है, इतना एक्स है, ये पूरा कितना हो जाएगा आप बताइए, इतना एक्स इतना वाई, तो पूरा क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई मीटर। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी डी में। लिखिए समकोण त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में क्या है देखिए, ए थीटा है, थीटा के सामने की भुजा लंब और ए हमारा क्या है, आधार है। हमें लंब और आधार का रेशियो पता है, तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, टेन थर्टी डिग्री, थीटा कितना है थर्टी डिग्री, तो tan thirty degree is equal to क्या हो जाएगा, लंब बटे में आधार, यानी कि सेवेंटी फाइव अपॉन में एक्स प्लस वाई। और आप लोग देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारे पास देखिए क्या हो जाएगा, टेन थर्टी डिग्री कितना होता है, ये मान आपको पता होना चाहिए। टेन थर्टी डिग्री हमारा वन अपॉन रूट थ्री होता है, यहाँ पे सेवेंटी फाइव, यहाँ पे क्या है एक्स प्लस वाई, और यहाँ पे देखिए भाग के साथ है, इधर भेजेंगे गुणे के साथ हो जाएगा, इसी तरीके से इसको भी भेज दीजिए। तो देखिए क्या हो जाएगा हमारा एक्स प्लस वाई, इसको हमने इस तरफ भेज दिया, तो x plus y is equal to हो जाएगा सेवेंटी फाइव इंटू में अंडर रूट थ्री। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, ये जो y यहाँ पे देखिए y is equal to हमारे पास क्या आया सेवेंटी फाइव मीटर आया है, तो y का मान हम लोग यहाँ पर रख देंगे। चलिए इसको हम मान लेते हैं क्या है समीकरण नंबर एक। लिखिए y is equal to seventy five समीकरण एक में रखने पर, लिखिए y का मान, y का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक हमारा क्या है, x plus y is equal to पचहत्तर अंडर रूट थ्री। Y का वैल्यू हमारा क्या है, देखिए यहाँ पे y is equal to seventy five है, तो यहाँ पे y का वैल्यू हम लोग सेवेंटी फाइव रख देंगे, तो x plus seventy five is equal to seventy five under root three, और यहाँ से सेवेंटी फाइव हमारा प्लस में है तो इस तरफ जाएगा माइनस में हो जाएगा, तो एक्स हमारा क्या हो जाएगा seventy five under root three minus seventy five, और यहाँ से देखिए सेवेंटी फाइव हमारा क्या हो जाएगा कॉमन हो जाएगा, तो हमने सेवेंटी फाइव कॉमन किया तो बचा क्या अंडर रूट थ्री माइनस, देखिए यहाँ से पचहत्तर निकल गया तो बचा क्या अंडर रूट थ्री, यहाँ से पचहत्तर निकला, देखिए पचहत्तर को कैसे लिख सकते हैं पचहत्तर गुणे एक, क्योंकि एक सब जगह होता है, तो हमने पचहत्तर कॉमन किया तो यहाँ पे बचा अंडर रूट थ्री माइनस, यहाँ से पचहत्तर कॉमन किया तो यहाँ पे क्या बचा वन, तो हमारे पास ई एक्स आ गया, तो एक्स इक्वल टू क्या आ गया है seventy five of under root three minus one metre. तो स्टूडेंट देखिए हमें निकालना क्या था, हमें यही एक्स की वैल्यू निकालनी थी, बताना था जो दोनों जहाज हैं इनके बीच की दूरी कितनी होएगी, यानी कि हमने माना था इनके बीच की दूरी एक्स मीटर होगी। यहाँ पे हमारे पास देखिए एक्स इक्वल टू क्या आ गया, एक्स इक्वल टू हमारे पास ए आ गया है। तो लिखिए अतः दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी, दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी X is equal to seventy five of under root three minus one metre. यही हमें सॉल्व करना था। तो स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी को कैलकुलेट किया। तो चलिए गाइज, आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो इस तरह की वीडियोस पाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइज, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.